हेलो दोस्तों, मेरे चैनल LOCO GYAN में आपका स्वागत है। आज हम Three phase loco, जिसको हम एसी लोको भी बोलते कई लोग, तो उसमें जो एच बी वन क्यूबिकल है और एच बी टू क्यूबिकल है, जो एम सी बीस लगी होती है, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। H B one cubicle, H B cubicle को हम auxiliary cubical भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, जितनी भी ऑक्सिलरीज होती हैं उनकी एम सी बीस लगी होती है। तो आपको अगर पता है कि कौन कौन सी ऑक्सिलरीज हैं और एग्ज़ाम में आता है कि टी एम बी या ओ सी बी की एम सी बी का नंबर बताओ, तो इतना तो आपको पत कंफर्म हो गया कि या तो एच बी वन में होगी या एच बी टू में होगी। और कौन सी कहाँ पर होगी तो ये बताता हूँ मैं। देखिए, जो ऑक्सिलरीज है या तो वो थ्री फेज़ चार सौ पंद्रह वोल्ट की भी है, सिंगल फेज़ चार सौ पंद्रह वोल्ट की भी है, इसके के अलावा एक सौ दस वोल्ट की भी है। तो अगर साथ में याद करेंगे एच पी वन और टू की तो हमको समझने में आसानी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले है मेन कंप्रेसर। तो मेन कंप्रेसर की एम सी बी कौन सी होती है, वो होती है forty seven point one. Main compressor दो होते हैं। अगर मेन कंप्रेसर वन है तो वो कहाँ पर होगा, स्लैश वन लिखा होगा, ठीक है, वो एच बी वन में होगी। और अगर मेन कंप्रेसर टू है तो स्लैश टू लिखा होगा और वो एच बी टू में होगी। तो मैं पूछ कह रहा हूँ कि M C B main compressor one की कौन सी है, तो वो आएगा forty seven point one slash one डाल देना आपने। ऐसी एग्ज़ाम में आता है कि ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर है टी एम बी, इसकी एम सी बी का नंबर बताइए। टोटल दो टी एम बी होते हैं ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर, तो इसकी एम सी बी का नंबर कितना है, फिफ्टी थ्री पॉइंट वन। आपको यही याद रखना है, बाकी वन और टू लगाना वो तो बात की बात है। तो टी एम बी की एम सी बी क्या है, फिफ्टी थ्री पॉइंट वन। अगर टी एम बी वन के बारे में पूछा गया है तो स्लैश वन लिख देंगे हम, तो वो एच बी वन में होगी। अगर टी एम बी टू के बारे में पूछा है तो स्लैश टू डाल देंगे तो वो एच बी टू में होगी। अब इसी तरह आता है ओ सी बी, ठीक है, ओ सी बी की एम सी बी क्या है, फिफ्टी नाइन पॉइंट वन है। यहाँ पर पूछ रहा हूँ मैं ओ सी बी की एम सी बी क्या है, तो वही है फिफ्टी नाइन पॉइंट वन, इसकी है फिफ्टी नाइन पॉइंट वन। अब ओ सी बी भी आपके कितने होते हैं, दो। अगर ओ सी बी वन के बारे में पूछा है तो स्लैश वन होगा एच बी वन में। अगर ओ सी बी टू के बारे में पूछा है तो वो स्लैश टू होगा और एच बी टू में होगी एम सी बी। अब टी एम बी भी हो गया, ओ सी बी भी हो गया। अब देखिए फिफ्टी थ्री और फिफ्टी नाइन के बीच में क्या आता है, फिफ्टी फाइव है, ठीक है। तो टी एम बी और ओ सी बी इन दोनों का क्या होगा, टी एम बी और ओ सी बी का स्क्वेंच ब्लोअर होता है दोनों का, तो ये इनके बिटवीन होगा। तो फिफ्टी थ्री और फिफ्टी नाइन के बीच में आ गया फिफ्टी फाइव पॉइंट वन। तो इस तरह से आप याद रख सकते हो कि टी एम बी और ओ सी बी की एम सी बी के बीच में इनका स्क्वेंच ब्लोअर की एमसीबी आती है। तो 55.1 होते हैं। तो स्क्वेंच ब्लोअर भी कितने होते हैं? दो होते हैं। एक मशीन रूम नंबर वन में होता है और एक टू में होता है। अगर तो स्क्वेंच ब्लोअर नंबर वन की बात की है तो स्लैश वन लिख देना। और अगर स्क्वेंच ब्लोअर नंबर टू की बात की है तो स्लैश टू डाल देंगे बस। तो इस तरह से आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। अब आ जाता है ट्रैक्शन जो होता है ट्रांसफार्मर ऑयल पंप। तो ट्रांसफार्मर ऑयल पंप की जो एमसीबी है वो होती है सिक्सटी टू पॉइंट वन, ठीक है। तो टोटल होते हैं दो ट्रांसफार्मर ऑयल पंप होते हैं। अगर ट्रांसफार्मर ऑयल पंप वन के बारे में पूछा है तो slash one H B one cubicle में, और अगर ट्रांसफार्मर ऑयल पंप टू के बारे में पूछा है तो वो स्लैश टू डाल देना है और वो किसमें होगी, एच बी टू में होगी। तो वन वाली वन में होगी एच बी वन में और टू वाली टू में होगी, कोई भी ऑक्सिलरीज हो, ठीक है। इसके अलावा जाता है traction converter oil pump S R का ऑयल पंप, तो इसकी एम सी बी है सिक्सटी थ्री पॉइंट वन। और अगर S R oil pump one के बारे में पूछा है तो स्लैश वन डाल देना एच बी वन में, और अगर S R oil pump two के बारे में पूछा है तो हम उसको एच बी टू में बोलेंगे। अब याद होगी कैसे? देखिए पहली चार तो है, इनको याद रखने का आप ऐसे याद रख सकते हो कि ये सारी क्या है, ऑड नंबर्स हैं, ठीक है। तो ये सारी ऑड नंबर्स हैं पहली चार, तो इनको आप याद रख सकते हो। और बाकी 62 और 63 एमसीबी का नंबर आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन सी एमसीबी से। ऐसा ना हो कि आप उस एमसीबी का नंबर बता रहे हो जो उसके में बारे में पूछ रहे हो जो एमसीबी है ही नहीं। क्या आप पूछ रहे हो भाई 60.1 की एमसीबी, ये किसकी एमसीबी है? तो मेन तो आपको एमसीबी का बारे में पता होना चाहिए। तो पहले ट्रांसफार्मर का पंप बहुत ठंडा होता है तो 62 है इसलिए पहले लिख देंगे, ठीक है। एसआर का बाद में तो 63.1 ये बाद वाले की है। तो इस तरह से आप याद रख सकते हो। अब आ जाता है सिंगल फेस की कौन कौन सी ऑक्सिलरीज हैं। तो सिंगल फेस की मैंने बताया था कौन कौन सी होती हैं। एक तो मशीन रूम ब्लोअर होते हैं और एक मशीन रूम ब्लोअर का ही स्क्वेंच ब्लोअर होता है, ठीक है। अब इसको कैसे याद रखेंगे? आपको अगर स्क्वेंच ब्लोअर पता है कि 55.1 होती है एक एमसीबी ना, तो उसके एक पहले है एक बाद में, इस तरह से आप याद रख सकते हो कि 55 के एक पहले है, 55 होती ना स्क्वेंच ब्लोअर वाली, इसकी एक पहले आएगी और एक बाद में है। तो मशीन रूम ब्लोअर की एमसीबी का नंबर कितना है, 54.1। अगर मशीन रूम ब्लोअर वन के बारे में पूछा है, ठीक है, तो वो क्या होगा, स्लैश वन डाल देना एच बी वन क्यूबिकल में। और अगर मशीन रूम ब्लोअर टू के बारे में पूछा है तो स्लैश टू डाल देना एच बी टू में।
ऐसी मशीन रूम ब्लोअर का जो स्केंज ब्लोअर होता है, इसकी एमसीबी है 55 के बाद वाली तो ये आ गया 56.1। अगर स्क्वेंज ब्लोअर मशीन रूम का पूछा है वन तो स्लैश वन डाल देना तो ये किसमें होगी? वन वाली एच बी वन में होगी। अगर टू के बारे में पूछा है तो स्लैश टू, ये किसमें होगी? टू वाली एच बी टू में होगी। और एक और आ जाता है कि वही कैब हीटर है, ये भी क्या है? सिंगल फेज 415 वोल्ट की एमसीबी है, तो इसकी एमसीबी का नंबर बताइए, ये किसमें होती है? जो कैब हीटर की है इसकी एमसीबी का नंबर है sixty nine point six two, ये आपको याद रखना पड़ेगा, जो कि एच बी वन में ही होती है, ठीक है। और जो देखिए आप ऐसे याद रख सकते हो कि एक में हीटर है हीट करने के लिए, और एच बी वन में हीटर है, और एच बी टू में क्या आएगा? सिक्सटी फोर पॉइंट वन, ये क्या होता है? ए सी आ गया। तो वन वाले में कैब हीटर है, ठीक है, एच बी वन में, और एच बी टू में क्या है? एयर कंडीशनर, ए सी की एम सी बी है, ठीक है। तो इस तरह से आप दोनों को याद रख सकते हो। इसके अलावा जाता है 110 वोल्ट की एमसीबी आ गई आपकी एक कैब वेंटिलेशन, तो इसकी एमसीबी है sixty nine point six one. Cab fan की एमसीबी कौन सी है? देखिए कैब इसकी है sixty nine point seven one. इनको याद रखने के लिए ऐसे रख सकते हो, देखो ये 61 है, ये 71 है, तो कितने हैं दोनों का 10 10 में फ़र्क है, तो ये 61 71, तो इस तरह से आप याद रख सकते हो। इसके अलावा आ जाती है बैटरी चार्जर की एमसीबी, ठीक है। बैटरी चार्जर की इनपुट एमसीबी किस में लगी होती है? तो जो इनपुट एमसीबी है वो लगी होती है एच बी टू में, इसकी एमसीबी का नंबर है 100, ठीक है। अगर इनपुट एमसीबी पूछा है तो ये 100 होगी, अगर आउटपुट पूछा है एमसीबी तो उसका नंबर कितना होगा? वो होती है 110, एमसीबी का नंबर है 110, और वो किस में लगी होती है? वो एस बी टू में है, ठीक है। बैटरी चार्जर की इनपुट वाली एच बी टू में और आउटपुट 110 वो एस बी टू में। तो ये थी एच बी वन और एच बी टू की एम सी बी कौन कौन सी होती है। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कि जो ट्रैक्शन, जो एस आर वन है, जो कन्वर्टर, जो क्यूबिकल है, ठीक है, एस बी वन और एस बी टू, उनके एम सी बी के हम बारे में हम पढ़ेंगे। Thank you.